हेलो बच्चों, welcome back to my channel. आज हम लोग देखेंगे कि जब भी हम इंग्लिश में किसी से बात करते हैं तो उसकी शुरुआत कैसे करें, शुरू भी कर देते हैं तो आगे सेंटेंसेस को कैसे बनाएं। तो सबसे पहले हम बोलते हैं नमस्ते। नमस्ते, इसको इंग्लिश में हम दो तरीके से बोल सकते हैं, हाय, हेलो। नमस्ते को बोलेंगे हाय, हेलो। फिर हम कहते हैं कैसे हो, कैसे हो, how are you, how are you, कैसे हो। मैं ठीक हूँ, I am fine. मैं ठीक हूँ, I am fine. अपनी बताओ, फिर हम बोलते हैं जो सामने होता है अपनी बताओ, what about you, what about you. मैं भी ठीक हूँ, I am also fine, I am also fine. तो खाना पीना हो गया, तो खाना पीना हो गया। Are you done with your meal, are you done with your meal. हाँ बस अभी ही खाया है, हाँ बस अभी ही खाया है। सामने से रिप्लाई आता है yes just I have eaten, yes just I have eaten. फिर हम कहते हैं और तुमने, एंड you, नहीं बस खाने ही जा रहा हूँ, no I am going to eat, no I am going to eat. ठीक है, ठीक है, ऑल राइट, ऑल राइट, ठीक है। फिर हम कहते हैं और सब बढ़िया है, बिल्कुल कॉमन सेंटेंस है ये, बोलते हैं और सब बढ़िया है। इसको इंग्लिश में बोलेंगे is everything okay, is everything okay. हाँ सब बढ़िया है, हाँ सब बढ़िया है, yes everything is okay, yes everything is okay. फिर ऐसे ही हम बात करते हैं तो बोलते हैं तुम सोए नहीं अभी तक, तुम सोए नहीं अभी तक, अगर देर हो जाती है तो you didn't sleep yet, इसको बोलेंगे इंग्लिश में you didn't sleep yet. तुम अभी तक ऑनलाइन हो, जब कोई ज़्यादा देर तक ऑनलाइन होता है तो हम कहते हैं तुम अभी तक ऑनलाइन हो, are you still online, are you still online. मुझे मैसेज मत करो, इसको इंग्लिश में बोलेंगे don't message me, don't message me. मुझे मैसेज करना बंद करो, जब कोई ज़्यादा बार मैसेज करता है तो हम उसको बोलते हैं मुझे मैसेज करना बंद करो, तो इंग्लिश में बोलेंगे इसे stop messaging me, stop messaging me. मैं कुछ कहना चाहता हूँ, I want to say something, I want to say something. हाँ कहो, हाँ कहो, यस से। तुम बुरा तो नहीं मानोगे, तुम बुरा तो नहीं मानोगे, won't you feel bad, won't you feel bad. नहीं कहो, नो you से। वो दरअसल एक्चुअली, वो दरअसल एक्चुअली। मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, I want to meet you, I want to meet you. मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ, I want talk to you something, I want talk to you something. फिर हम बोलते हैं क्या तुम व्यस्त हो, क्या तुम व्यस्त हो, अगर सामने वाला फ्री नहीं है तो are you busy, are you busy.
मुझे तुमसे कुछ काम है। मुझे तुमसे कुछ काम है। I have some work to you. I have some work to you. लेकिन एक समस्या है। लेकिन एक समस्या है। But there is a problem. But there is a problem. तुमसे किसने कहा? तुमसे किसने कहा? Who told you? Who told you? तुमसे किसने कहा? मैं उससे बात नहीं करता हूँ। जब आप किसी से बात नहीं करते हैं तो हम इसको इंग्लिश में बोलेंगे I don't talk to her. I don't talk to her. तुम तो बहुत अच्छी तरह से जानती हो। तुम तो बहुत अच्छी तरीके से जानती हो। You know very well. You know very well. फिर ऐसे क्यों कह रही हो? फिर ऐसे क्यों कह रही हो? Then why are you saying like this? Then why are you saying like this? बातचीत कर लो। Have a conversation. बातचीत कर लो। Have a conversation. लगता है बारिश होने वाली है। It looks like rain. It looks like rain. समय बीत रहा है। समय बीत रहा है। The clock is ticking. The clock is ticking. चुप करके बैठो। चुप करके बैठो। Sit quietly. Sit quietly. चुप करके बैठो। चोट लग जाएगी। चोट लग जाएगी। You will hurt yourself. You will hurt yourself. चोट लग जाएगी। चुप करके खा लो। चुप करके खा लो। Stop fussing and eat. Stop fussing and eat. वह मन ही मन मुस्कुराई। वह मन ही मन मुस्कुराई। इसको इंग्लिश में बोलते हैं she smiled to herself. She smiled to herself. वह मुझे देखकर मुस्कुराई। वह मुझे देखकर मुस्कुराई। She smiled at me. She smiled at me. वह मुझे देखकर मुस्कुराई। एक इच्छा मांगो। एक इच्छा मांगो। Make a wish. Make a wish. एक इच्छा मांगो। तमाशा मत बनाओ। तमाशा मत बनाओ। Don't make a scene. Don't make a scene. तमाशा मत बनाओ। चलो शुरू करते हैं। चलो शुरू करते हैं। Let's kick things off. Let's kick things off. अपना दिमाग लगाओ। अपना दिमाग लगाओ। Use your head. Use your head. दो बार सोच लो। दो बार सोच लो। Think twice. Think twice. दो बार सोच लो। बड़ा सोचो। Think big. जल्दी सोचो। Think fast. Think fast. जल्दी सोचो। मेरी सहायता करो। मेरी सहायता करो। Give me a hand या फिर हेल्प मी।
मुझे फ़ोन करना है, मुझे फ़ोन करना। Give me a call, give me a call, मुझे फ़ोन करना। मुझे एक मौका दो, मुझे एक मौका दो। Give me a chance, give me a chance, मुझे एक मौका दो। मुझे थोड़ा समय दो, मुझे थोड़ा समय दो, बिल्कुल कॉमन सेंटेंस है। Give me a moment, give me a moment. अरे बस भी करो, अरे बस भी करो। Give me a break, give me a break, अरे बस भी करो। मुझे गले लगाओ, मुझे गले लगाओ। Give me a hug, give me a hug. अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। झपकी ले लो, झपकी ले लो। Have a nap, have a nap, झपकी ले लो। आराम कर लो, आराम कर लो। Have a rest, have a rest, आराम कर लो। खुद ही देख लो, खुद ही देख लो। See for yourself, see for yourself, खुद ही देख लो, खुद ही देख लो। फैसला लो, फैसला लो। Make a decision, make a decision, फैसला लो। उसने गलती की, उसने गलती की। She made a mistake, she made a mistake, उसने गलती की। एक योजना बनाओ, एक योजना बनाओ। Make a plan, make a plan, एक योजना बनाओ। हद हो गई, हद हो गई, ये घर में ज़्यादातर लोग बोलते हैं हद हो गई। This is the limit, this is the limit, हद हो गई। बहुत हो गया। I have had enough, I have had enough, बहुत हो। उसने प्रयास किया। She made an effort, उसने प्रयास किया। She made an effort. इसे अपना घर समझो, इसे अपना घर समझो। Make yourself at home, make yourself at home. गड़बड़ मत करो, गड़बड़ मत करो। Don't make a mess, don't make a mess, गड़बड़ मत करो। हंगामा मत करो, हंगामा मत करो। Don't make a fuss, don't make a fuss. चाल चलो, चाल चलो। जब हम लोग गेम खेलते हैं, लूडो खेलते हैं, तब ये बोलते हैं चाल चलो। Make a move, make a move. मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे अकेला छोड़ दो। Leave me alone, leave me alone, मुझे अकेला छोड़ दो। इसे मेरे ऊपर छोड़ दो, इसे मेरे ऊपर छोड़ दो। Leave it to me, leave it to me, इसे मेरे ऊपर छोड़ दो। दरवाज़ा खुला छोड़ दो, दरवाज़ा खुला छोड़ दो। Leave the door open, leave the door open, दरवाज़ा खुला छोड़ दो। बैठो, बैठो। Have a seat, have a seat, बैठो। सीधे कहो, सीधे कहो। Say straight, say it straight, say it straight, सीधे कहो।
ये शर्ट धोने लायक है। ये शर्ट धोने लायक है। This shirt needs washing. This shirt needs washing. ये शर्ट धोने लायक है। यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ। Come over here, come over here. यहाँ आ जाओ। मैं तुम्हें सुन नहीं पा रही हूँ। मैं तुम्हें सुन नहीं पा रही हूँ। I can't hear you, I can't hear you. मैं तुम्हें सुन नहीं पा रही हूँ। ये लो, ये लो। Here you go, here you go. ये लो। पेज नंबर फाइव खोलो, पेज नंबर पाँच खोलो। Look at page number five. जब हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो ये ज़रूर बोलते हैं look at page number five. इसको इंग्लिश में ऐसे बोलेंगे। मैं उससे लंबा हूँ, मैं उससे लंबा हूँ। I am taller than him, I am taller than him. मैं उससे लंबा हूँ। वो कौन है, वो कौन है? Who is that, who is that. वो कौन है? ध्यान से, ध्यान से। वॉच इट, वॉच इट. ध्यान से। देख, देख लेना, देख लेना। इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे wait and watch, wait and watch. देख लेना। मुझे भागना होगा, मुझे भागना होगा। I need to run, I need to run. मुझे भागना होगा। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें। पकड़ के दिखा, पकड़ के दिखा। Catch me if you can, catch me if you can. पकड़ के दिखा। याद भी है, याद भी है। Do you even remember, do you even remember. याद भी है। समय नहीं मिला, समय नहीं मिला। इसको इंग्लिश में बोलेंगे I didn't have time, I didn't have time. समय नहीं मिला। छोड़ो उसे, छोड़ो उसे। नेवर माइंड, नेवर माइंड। छोड़ो उसे। मुझे ये समझ नहीं आता, मुझे ये समझ नहीं आता। I don't get it, I don't get it. मुझे ये समझ नहीं आता। ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। It's not like that, it's not like that.
ये सेंटेंस हम घर में ज़रूर बोलते हैं, ऐसी बात नहीं है। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें और आपकी डेली की प्रैक्टिस होती रहे। और प्रैक्टिस के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इंग्लिश स्पीकिंग के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आप प्रैक्टिस करें, जो सेंटेंसेस आपको बताए गए हैं उसको घर में बोलें।